सर, हम सबको 3% ही देते हैं सर, 10% बुल कर आप बहुत जात्ती कर रहे हो, अब देखे न सर, मदुराय शहर में सिर्फ एक 50 बुलिस्टेशन है, जिसमें 50 इंस्पेक्टर्स, 150 सब इंस्पेक्टर्स, 3000 आफिसर्स हैं, हम हर महीने का 25 लाख रोकडा देते हैं सर, हमें और भी लो का तो कम से कम कमाते ही हो, देखो एक एजबी के अंदर कम से कम 4-6 पुलिस्टेशन आते हैं, मुझे 10% दो और चुक चाप अपना धंदा करो, तो डील पक्की, तुझे लगता है डील पक्की हो जाएगी, वह साला भावानी से बात करने के बात ही मुझ खोलेगा, एक बात तुझे लगता है, मैंने बहुत चड़ा लिया है? नहीं यार, तुने सिर्फ 11 पेगी तो लिये, फ्री में इतनी तो पीनी चाहिए, 11 पेग? बाइक नहीं चला पा रहा है, मैं चलाओं क्या? बाइक मेरी प्रॉबलम नहीं, वाइफ मेरी प्रॉबलम है, जिसने बार मार के मेरा कलर काला कर डाला है एवरी डे तुने कभी सासभाव की सिरियल देखी है क्या हाँ देखी तो है याद कर उसमें कैसे बीवी याद सच धच के राशन पानी लेके अपने पतियों पर टॉर्शर करती है और कोई बहानी नहीं सुना चाती सुना तुमनेशाम तक अगर मेरी बनार्शी साली नहीं आईं तो भूल जाना मुझे मेरी वाले भी ऐसी मारती है बस बिना मेकप किये अज फिर से पी कराए हो पिछले चनल में कुट्ती थी क्या अज फिर से पी कराए हो लगता है टेप अटक गई इसकी अज फिर से पी कराए हो गलती से अगर महगी वाली दारू पी भी ली ना जिससे बद्बू नहीं आती, फिर भी उसको पता चल जाता है. ऐसे कैसे यार? मेरी माँ तुमारी कसम नहीं पी. तो चलो इसमें भूख मारो. ये तो मुझे पेवड़ा साभीत करके ही रहीगी. पी नहीं है तो डरते क्यों हो? मैं शहर भर में लोगों की अलकोहल टेस्ट करता हूं. और मेरे घर में मेरी बीवी मेरे ही अलकोहल टेस्ट करती है. अगर ये न्यूस लीख हो गई ना, तो मेरी इज़त का कچरा हो जाएगा. कचरा तो तू रोज ही करता है. जैसा मैं कहता हूँ वैसा कर बच जाएगा जल्दी बोल अब तू सीधा अपने घर जाग नाटक करकी बहुत गुस्से में कपड़े उताग सीधा नहाने चला जाग फिर प्रश करके फ्रेश बहारा जाग उचसे सिर्फ साबूं के खुश्बू आएगी शराब की बदबू बिल्कुल नहीं आएगी समझा ऐसा क्या चल्टेरा भी आईटराइग करके देख ठीक है आराम से जाना चल्टाओं कल मिलता है हाँ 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 है है अट है इस शेकर क्या क्या तुन्हें पता नहीं शैर टैर पंक्चर हो गया है लगता है किसी ने रोट पर कीले भी चाहिए है टायर पर कोई कील मिली भाई टायर पुरा फ्लेट हो गया है भाई मुझे यहां एक बुलेट मिली है क्या बुलेट ए गन निकाल देख रहां समाल के कोई तो है भाई बचके इदर कोई साना है कि अधिक है कोड़े भारा इए ठोक डालूगा यह तु बबलु भाई को जानता नहीं है यह बबलु भाई के आगे कोई शारा नहीं बदता उन्होंने एक सब इंस्पेक्टर को दिन धाड़े रास्ते के बीच माट डाला अगर हम लीगल ही कुछ नहीं कर सकते तो ऐसे लोगों को एंकाउंटर में मार देना चाहिए अगर लोगों का हमसे भरोसा ओड़िया और वो गुंडे मवालियों से डरने लगे तो फिर हमारी जरूवत क्या रहे जाएगी सर् हम एंकाउंटर कर भी देंगे लेकिन मीडिया इसे बड़ा चड़ा के दिखाएगी ये इंकाउंटर करना बड़ेगा पर ये हमारे कहने पर हो रहा है ये ना तो लोगों को ना मीडिया को पता चलना चाहिए हमारे डिपार्ट्मेंट तक तो इसकी ख़बर नहीं होनी चाहिए लेकिन गुंडों की इसकी भरण ज़रूर होनी चाहिए हलो पुलिस टेशन आप सरा तेली गली में जल्दी आजाईए सर इसके बारे में कुछ बताईए तेन लोगों पर गोलिया चलाई गई है तैकिकाद जारी है सर किसने क्या होगा ये जल्दी ही पता चल जाएगा का है तो त्रीची में है अरे मेरा फोन घुम गया रहे फिर से फोन घुमा दिया भाईया आपको ना हजार बारा सो रुपए वाला फोन यूज करना चाहिए आते वक्त लेकर रहा है एक मिनट रुक मदू बात करना चाहती है क्या जै त्रीची और मदूराई इतने पास होकर भी तुम हमसे मिलने नहीं आते मैं वहाँ आया और किसीने यहां बैंक लूट लिया तो मेरी नौकरी तो गई तुम कभी सीरियस होते ही नहीं हो ए सुन मुझे उसे बात करने देना अच्छा जै मां को तुमसे बात करने है जैन पिटा मां कैसी हो तेरी भावी ने तेरे लिए तीन लड़किया देख रखी है तीन से शादी नहीं करूंगा तो ठीक है आप बात चला दो ऐसा कौन से कानून में लिखा है कि पुलीस वाला एक साथ दो लड़कियों के साथ शादी कर सकता है भावी मुझे लगा मां ह अच्छा कोई बात नहीं तुम्हारी भतीजी का स्कूल में आज पहला दिन है तुम उससे बात कर लो लो चाचा आज मेरी स्कूल का पहला दिन है ऐसा क्या मेरी गुडिया स्कूल जाना और खूब मस्ती करना फ्रेंड्स बनाना किसी ने कुछ बोला ना तो कहना चाचा तुझे ही क्यों चुंते हैं आपके से कोई सरपंच क्यों नहीं बन जाता ने ने मौन बाबु इस गाउं के लिए आपसे काबिल सरपंच कोई होई नहीं सकता क्या हुआ जै का फोन है हाजी जै विटा घर कबा रहे हो दस परा दिन लग जाएंगे पापा ठीक है लेकिन काओ कियो मेले के दौरान तुम यहीं रहो तो अच्छा होगा ठीक है जल्दी आ जाओंगा क्या हुआ दोस्त मेरा सॉलेड आइडिया काम कर गया ना कर तो गया लेकिन कहानी में ट्वेस्ट आ गया क्या बात कर रहा है मैंने जो कहा था वही किया ना तूने जो कहा वही किया जंजीर फिल्म के अमिताप की तरह एंगरी यंग मैन लुक लेके गया बिना हिले डूले चाबी निकल के दिवार पर लटकाई, शर्ट के बटन उतार के शर्ट खोली, फिर हाथ से घड़ी उतार के कबड में रख दी, और लूंगी लेके कमर में कस दी, फिर अपनी पैंट उतार दी, अभी ब्रश पर टूथपेस्ट लगाई ही थी, और बातरूम का दरवाजा खोल खी रहा था, और फिर क्या, मेरी वाइफ ने मिरा हाथ खसके पकड़ लिया, फिर से पीकर आए हो, भाभी को पता कैसे चला, ये सबाल मेरे मन में भी उठा था, तुमें कैसे पता चला, कैसे, तुम जैसे कोई ब्योडाई होगा, जो घर में भी हेलमेट पहन के खुमता है, हेलमेट पहना है, मर गया फिर वही बीना साबून की धुला ही हेलमेट के चकर में मेरा आमलेट बन गया यार यह क्या हो गया यार, कल रात किसी ने गोली मार दी इस हाथसे के बारे में एक दूदवाले ने पुलिस को फोन करके बताया पुलिस चान बीन कर रही है कि मडर के पीछे किसका हाथ है और इन तीनों को मारने का मकसद क्या है ये क्या हो गया यार? कल रात को तो उनसे मिले थे हाँ, मतलब डील गई हाथ से तेरी डील भी गई और मेरी जमीन भी गई अच्छा सुनना, उसके खास आदमी महारिशी से बात करना हाँ यार, उसको फोन लगा के पूछता हूँ हाँ, उससे डील करेंगे, उसे भी उपर पहुचाएंगे क्या का, फोन करना यार हलो, भाई नमस्ते मैं हरी बोल रहा हूँ हाँ, बोल, भाई ये सब हुआ कैसे, पता नहीं, हम पता लगा रहे हैं, तुझे पता चले तो बता दे ना, हाँ, हाँ, पका पका, अच्छा एक और बात करनी थी भाई, अपना नया पता नहीं भाई, हम जल्दी पता लगा लेंगे, बोल रहा है, दस दिन के बाद देखेंगे, दस तिन बाद, ड्यूटी जॉइंग करने से पहले मिलता तो अच्छा होता, तुबोलना अर्जंट है, मेरे बाहर निकलने से पहले उसका पता चल जाना चाहिए, क्या है बे, भाई, ACP को आप से जल्दी, बोला ना, दस दिन तक नहीं मिल सकता, इतनी जल्दी क्या हो रही है, फिर से फोन किया ना, इतना मार मों खुद को नहीं पचान भाईगा, फोर रख, फाइन, क्या हुआ, भड़क के फोन काट दिया, यार, किसका फोन था, वो कॉंस्टेबल ह भवानी बोल रहा हूँ, जट से बात हुई है, भवानी, तो दस दिन में छूट जाएगा, टेंशन मत ले, थैक्स लाल भाई, सर, मिनिस्टर साब बुला रहे है, बोलो आ रहा हूँ, मिनिस्टर न अंदर बुला रहा है, यार को बाद में फोन करता हूँ, आने वाले असे हट के आगे ये टुचे नेता हवा हो जाएंगे, टी-एम के पार्टी जो पैसा बहाएगी, उसके आगे हम फीके पड़ जाएंगे, इस बार लगता है, वो हर हालत में मुझे हरा करी दम लेंगे, मैंने रामा स्वामी की फैमिली को नाराज करके बहुत बड़ी गलती कर द अचानक आज कैसे, देखो पुरानी बातों को भूल जाने में ही सब की भलाई है, वैसे गुड़नी उसे तुम्हारे लिए, तुम्हारा फाइदा ही फाइदा है, जाता सोचो मत, आजा, लाल, एक मिनिट रोख, ए, कैनेडा का पार्सल गया ना, हाँ काली गया साब, हाँ एक जरूरी काम है, उसको निप्टा कर रात को बार में मिलते हैं, ठीक है सल्वम, ओके, बाई, यहां रख दो, सर चकना, ठीक है, नमस्ते मामो, आओ सल्वम, बैठो, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा ना, हाँ, सब ठीक है, इस बैग में पांच लाग है, हमारी पार्टी जोइ ठीक है, जीतते ही तुम्हें हाउसिंग डिपार्टमेंट का चैर्मेन बना दिया जाएगा, यह मेरा वादा है, ठीक है, ठीक है मामा, पर मुझे यह पैसे नहीं चाहिए, आप चैर्मेन बना तो यही काफी है, आने वाले बुदवार को दादा जी की बरसी है, मैं उसे दि प्लिटिक्स में चालें, सिचुएशन देख के बदलती है, हम पलट भी तो सकते हैं, हलो, बोलिये भईया, तुझे बताया था ना चिन्ना मामा को मिले जा रहा हूँ, हाँ, पार्टी जॉइन करने के लिए कह रहा था, और आने वाले इलेक्शन में केंपेन करने के लिए कह रहा था कि मुझे चैर्मेन बना देगा, आपने ये बात पापा को बताई, हाँ, बताई ना, उन्होंने कहा कि तुझे भी राय ले लूँ, भाईया, मुझे ऐसा करना ठीक नहीं लग रहा है, ऐसा क्यों, मैंने उसे जबान दे दिये कि दादा जी की बरसी पर मैं उसकी पार्टी जोइन कर लूँगा, ठीक है भईया, अगर आपको ठीक लगता है, तो कर लीजिए, ठीक है, क्या बे, बड़ बोले हरी, पुलिस के नाम पर धबबा है तू, इधर उदर क्या देगा है, तुझे से बात कर रहा हूँ, शुरू हो गया, ये, क्या बकवास कर रहा ह तेरी तो, अच्छा हुआ, हरी, रोक लिया, वर्न वहां आके मारता, हिम्मत तो देखो इसकी, इतना मारता कि हड्यों का धाचा बन जाता, बना, बना, बनाना, छोड़ ना, जोड़ ना, जोड़ ना, ये, अबे, कबसे तुझे बुरा भला कहते जा रहा है, बच्चा है, बने बटू, अरे, रुकना, मज़चा, जल चल निकल यांसे, वो क्या है, मेरा और उसका पुराना लोचा है, तेरा और स्कूल के बच्चे का, बस है कोई मजबूरी, ऐसी क्या मजबूरी है, वो बात ही, अरे उधर मद देग, इतर देख, दरसल बात ही है कि वो मेरे घर के पास ही रहता है तू जूट बोलू कि मैं तरा बड़ा भाई हूं गांदी जी का वास्ता दे दिया रे मेरे पापा हमेशा कहते पढ़ाई लिखाए में किसी बच्ची की मदद करो तो उपर वाला आपके एकाउंड में पुन्य क्रेडिट करता है मेरे पापा की बात में टाल नहीं सकता था इसलिए उट जोलर पर भरोसा किया और चड़ गया सुली पर मैंने तुम्हें अपने मम्मी या पपा को लाने को कहा था ना सर मैं अपने बड़े भाई को लाया हूं बड़ा भाई मैं के एलियन लगता हूं नमस्ते सर अ मैं आप हूं एलियर तूम यहा झाने यहा यहा हूं झाल गवरे ला दो लड़ हा जड़े उन्न टाल भरोसा यहा हूं एलिया भाई खा उन्ने बड़े लादा में खावितागा हूं q एर भाई बावा जाच गब हाई का लो भाउ मैं अवासा बागने भाई के लूमा